Hello friends, you all are welcome at VECTOR EDUCATORS. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन प्लेटफॉर्म VECTOR EDUCATORS पर। और इस वीडियो में हम लोग एरर डिटेक्शन का पार्ट सेवन करेंगे। तो पार्ट सिक्स तक के वीडियोस मैंने आपके लिए ऑलरेडी बना दिए थे। आई होप आपने वो सारे वीडियोस देख लिए होंगे। तो now without wasting much time हम अपना पार्ट सेवन स्टार्ट करते हैं और हम इस वीडियो में सीखेंगे कि एरर को कैसे रूल लगा के डिटेक्ट करना है और उसके डिटेक्शन के बाद कैसे उसका करेक्शन करना है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन आप सभी अपने सामने देख सकते हैं। One should keep his promise if one wants respect from both friends and enemies. मतलब अगर कोई अपने दोस्तों या अपने दुश्मनों से भी रिस्पेक्ट चाहता है, सम्मान चाहता है, तो उसे अपना प्रॉमिस निभाना चाहिए। तो यहाँ पे जो एरर होगा वो हो जाएगा पार्ट बी में। अब मैं उसके लिए आपको रूल बताती हूँ कि यहाँ पे पार्ट बी में एरर क्यों निकला। पार्ट ए में देखिए, यहाँ पे यूज हुआ है वन। जब भी हम सेंटेंस में वन देखेंगे तो उसके लिए हम लोग जो पॉजेसिव प्रोनाउन यूज करते हैं वो हो जाता है वंस। तो वन के लिए हमेशा पॉजेसिव प्रोनाउन वंस यूज होता है, ना कि हिज या फिर हर। लेकिन इस सेंटेंस में हमने हिज यूज किया है पॉजेसिव प्रोनाउन वन के लिए, तो एरर इसीलिए पार्ट बी में हो गया और करेक्शन हो जाएगा इस हिज को वंस से रिप्लेस करके। तो होप आपको इस क्वेश्चन में क्या एरर है वो चीज़ क्लियर है और उसको कैसे करेक्ट करेंगे ये चीज़ भी क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन दिया हुआ है, it is difficult to say who is the better of the two players. मतलब दो प्लेयर्स में से, दो खिलाड़ियों में से कौन सा ज़्यादा बेहतर है ये कहना मुश्किल है। अब इस क्वेश्चन में एरर जो है वो एरर हो जाएगा पार्ट बी में। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पे बात हो रही है दो प्लेयर्स की कि कौन सा बेहतर है। अब जब हम दो प्लेयर्स में से बताएंगे कि कौन सा बेहतर है तो उसके लिए पहले हमें उन दोनों में से सिलेक्शन करना पड़ेगा ना। जब भी को हमें सेंटेंस में सिलेक्शन करना पड़े तब हम हमेशा प्रोनाउन यूज़ करते हैं विच। ये रिलेटिव प्रोनाउन विच ही हमेशा यूज़ होगा जब भी हमको ऐसा सेंस दे सेंटेंस जिसमें हमें सिलेक्शन करना है। और दूसरी चीज़, यहाँ पे पार्ट सी में ऑफ यूज़ हुआ है। ऑफ के आगे हमेशा रिलेटिव प्रोनाउन विच आता है। कभी भी हम ऑफ के आगे हु या फिर हुम को यूज़ नहीं करते, लेकिन यहाँ पे हु यूज़ हुआ है इसलिए एरर हो जाएगा पार्ट बी में। होप आपको ये वाला क्वेश्चन भी क्लियर है कि इस क्वेश्चन में क्या एरर था। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन दिया है, mister Sharma our representative, he will attend the meeting on our behalf. मतलब जो मिस्टर शर्मा हैं वो हमारे रिप्रेजेंटेटिव हैं और वो हमारी तरफ से मीटिंग को अटेंड करेंगे। अब यहाँ पे एरर हो जाएगा पार्ट बी में, वो इसलिए क्योंकि पार्ट ए में देखिए दिया गया है मिस्टर शर्मा, और ये जो मिस्टर शर्मा है ये हैं हमारे नाउन, ये हमारी संज्ञा है। जब भी हम नाउन एक बार यूज़ कर रहे हैं तो हम वापस से प्रोनाउन यूज़ नहीं करते, लेकिन यहाँ पे इस नाउन को रिप्रेजेंट करने के लिए प्रोनाउन को यूज़ किया गया है ही। अब देखिए एक बार नाउन यूज़ हो गया तो हम वापस से उसको रिप्रेजेंट करने के लिए प्रोनाउन को क्यों यूज़ करेंगे, हमारा सेंटेंस जो है वो एकदम बिगड़ा सा हो जाता है। इसलिए यहाँ पे ही नहीं आना चाहिए क्योंकि हम लोग ऑलरेडी मिस्टर शर्मा को यूज़ कर चुके हैं, आई मीन नाउन को यूज़ कर चुके हैं, तो इसलिए एरर हो जाएगा पार्ट बी में। करेक्शन करने के लिए यहाँ से इस ही को हम लोग डिलीट करेंगे। तो होप आपको एरर कैसे डिटेक्ट किया वो चीज़ क्लियर हुई और उसको कैसे करेक्ट किया ये चीज़ भी क्लियर हुई। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दिया है, put you in my position and you will realise the problems faced in my profession. मतलब खुद को आप मेरी जगह पर रख के देखो तब तुम्हें पता चलेगा कि मेरे प्रोफेशन में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, मतलब मेरे प्रोफेशन में क्या-क्या दिक्कत आती है। अब यहाँ पे देखिए ये चीज़ जनरली आप दूसरे लोगों को बोलते होंगे या फिर सुनते भी होंगे, अलग-अलग कॉन्टेक्स्ट में लोग बोलते हैं कि खुद को मेरी जगह पे रख के देखो, देन यू विल रियलाइज कि क्या प्रॉब्लम होती है। अब यहाँ पे जो एरर होगा वो एरर हो जाएगा पार्ट ए में, क्योंकि देखिए जब भी हम बोलते हैं कि स्वयं को या फिर खुद को रखो तो उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं योर सेल्फ, है ना। योर सेल्फ का मतलब होता है खुद को, लेकिन यहाँ पे यूज़ हुआ है यू। यू का मतलब होता है तुम, या फिर किसी को रिस्पेक्ट देनी है तो आप बोल दो, तो फिर तुम या फिर आप, ये मतलब हो जाता है यू का। अब जब बोलोगे ऐसा कि आपको मेरी जगह पे रख के देखो, ऐसा तो नहीं बोलते हम, या फिर तुमको मेरी जगह पे रख के देखो, ऐसा भी नहीं बोलते हम, बोलते हैं कि खुद को रख के देखो। जब खुद की बात आती है तब हम यूज़ करते हैं योर सेल्फ। तो यहाँ पे यू नहीं आना चाहिए, यहाँ पे आना चाहिए योर सेल्फ। तो सेंटेंस कुछ ऐसा हो जाएगा, put yourself in my position and you will realise the problems faced in my profession. तो होप आपको इस क्वेश्चन में भी एरर क्लियर होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन दिया है हमें, the two sisters shouted at one another in public. मतलब दो बहनें हैं वो पब्लिक प्लेस पे एक दूसरे के ऊपर चिल्ला रही हैं, यही मतलब है सेंटेंस का। अब यहाँ पे जो एरर होगा वो एरर होगा पार्ट बी में, वो इसलिए क्योंकि हमने यहाँ पे बात की है टू सिस्टर्स की, मतलब दो की बात हो रही है। अब वो दो कुछ भी हो सकते हैं, चाहे वो दो बहनें हो जाएं, चाहे वो दो पैन हो जाएं, कुछ भी हो जाए, अगर दो की बात हो रही है, ठीक है। जब भी सेंटेंस में दो की बात हो रही है तब हम हमेशा यूज करते हैं ईच अदर।
जब भी दो की बात हो रही है तब हम ईच अदर यूज करेंगे और वन अनदर हम यूज करते हैं फॉर मोर देन टू। जब दो से ज़्यादा की बात हो तब हम वन अनदर यूज करते हैं। जैसे कि all the leaders are fighting with one another, जितने भी नेता हैं वो एक दूसरे के साथ लड़ रहे हैं या फिर झगड़ा कर रहे हैं। तो क्योंकि मैंने यहाँ पे ऑल वर्ड यूज किया था तो ऑल जो है वो मोर देन टू का सेंस देता है, इसलिए हमने वन अनदर यूज किया। लेकिन यहाँ पे टू सिस्टर्स बोला गया है ना, तो टू सिस्टर्स जो है वो दो का सेंस देती हैं, इसलिए हम ईच अदर यूज करेंगे, इसलिए एरर हो जाएगा पार्ट बी में। वन अनदर को आप रिप्लेस कर दीजिए ईच अदर से, तो सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अच्छा तो फ्रेंड्स आज मैंने आपके साथ ये कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किए, होप आपको ये सारे ही क्वेश्चंस क्लियर होंगे कि इनमें क्या एरर था, हमने कैसे रूल को लगा के उस एरर को डिटेक्ट किया और डिटेक्ट करने के बाद कैसे उसको करेक्शन किया। तो फिर मिलेंगे अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.